मोदी जी इस कड़ी चाबल में थोड़ा सा भैस का घी ओटाल दो थोड़ा सा घी ओटाल दो घी के साथ कड़ी चाबल खाने में बहुत मचा हैगा अरे लालू जी पहले ही तुम प्लेट में दो चम्मत देशी की ले चुकी हो, कितना देशी की गाऊंगे, तुमारी पूरी प्लेट में कड़ी चाबल से जादा तो घी दिख रहा है, लालू जी आप भी बेपालतू की बात करती हो, मैं मोधी जी अगलेज और पुसकर सिंग दामी मिलके गाउबालों को बोजन करा रहे, इसका ये मतलब थोड़ी सारा का सारा देशी की अकेले तुम ही का जाओ, लो ये रसीले आलू लो, ये बहुत बढ़िया रसीले आलू है, लो, रावल रसीले उसीले आलू मैं बिल्कुल नहीं गाऊंगा, कड़ी और चाबल ग देशी की अपने घर से ले आते, अरे यहाँ पे हम लोग सब लोगों को खाना खिला रहे हैं, तो इसका ये मतलब थोड़ी सारा का सारा देशी की अकेले तुम खा जाओ, देख रहे हो ये छोटी सी कटोरी में तो देशी की है, इतने देशी की को सब लोगों को खिलाना आ हुं आप पुन्य का काम कर रहे हो अच्छा काम कर रहे हो गाओं के लोगों को कडी चाबल और रजील आलू खिला रहे ओ तो कम से कम मन से दो जारा का सहरा मुझे दे दो विना देशी घी के मैं चाबल नहीं काऊंगा अरे लालू जी इदर आ जामी जी अगलेस ने प्लेट में कड़ी बहुत जाता डालती थोड़े से चाबल दे दो लानुजी आप जितने चाबल ले लो चाबल की कमी नहीं है ना ही कड़ी की कमी है ना ही रसीले आलू की कमी है देसी घी की कमी है आप मोती ची से देसी की चाता मत मांगो अरे आप सब तो ऐसे कर रहा हो जैसे मैंने कितना देशी की खा लिया औरே दो चमत मुश्गकल से मोदी जी से टेशी की खाया होगा मैंने मोदी जी बस एक चमत देशी की हुर, देता हुँ तुमें आराम से ने तुम आइनों को भीडियो लेकर दो चैनल को सब्सक्राइब लो अगत है आज 10 दिन हो गए नहया नहीं हूँ क्हेत पर काम करते करते फुरसती नहीं मील लही है राहुल नहने वाला साबुन तो है नहीं मेरे पांस तो मोदी जी चलो नहने वाला साबुन मैं केजरी बाल जी से ले लूँगा कपड़े धोने वाला साबुन दे दो अरे भई कपड़े धोने वाला साबुन भी नहीं है मेरी दुकान पे अरे क्या बात है मोदी जी पूरी की पूरी दुकान खाली करे पड़े हो तो फिर तुमारी दुकान पे है क्या ना नहने वाला साबुन है ना कपड़े धोने वाला साबुन है और पूरी की पूरी दुकान तुमारी खाली दिख रही है और ये अखलेस और योगी जी तुमार पूरा पूरा दिन कैसे बैटे रहते हैं ये बताओ वो देखो अगलेस चार पाई पे लेटा हुआ है अरे जब भी मैं तुम्हारी दुकान पे आता हूँ ये हमेशा चार पाई पे लेटा हुआ मिलता है अगलेस अगलेस पूरी की पूरी दुकान मेरी उधार खांगा है यही पे बैटे रहते हैं उधार ले ले चार पाई हैं क्या बता हूँ अरे मुदी जी इन दोनों पे कितना कितना उधार है तुमारा और लेते क्यों नहीं अरे योगी जी पे तो जादा नहीं है, योगी जी पे तो मुस्किल से देल लाग रुपिया आए, अरे देल लाग रुपिया, क्या कह रहे हो देल लाग रुपिया, देल लाग रुपिया को थोड़े से बता रहे हो, अरे देल लाग रुपए को इसलिए थोड़ा सा बता रह कि अगलेज मुझसे पांच लाग रुपए की सौधा खा चुखा है इस दुकान से और जब भी मांगो ये कहता है कि फसल आएगी फसल पे दे दूँगा अरे मोदी जी हम कहीं भागे थोड़ी जा रहा है तुमारी चार पाई पे तो लेटे रहते हैं पूरा पूरा दिन चार पाई तो तोड़ना है तुमारी अरे ऐसा भी तो कोई साथ देने बाला हो तुमें जो पूरा दिन तुमारे साथ रहे हम रहते हैं देखो पूरा दिन च कोई चीज नहीं मिली योगी जी तुम कैसे बैटियों कब चुकाओंगे मेरे पैसा मुझे साम साम बताओं अरे मोधी जी अभी अखलेस ने कहा नहीं कि हम कहीं जा थोड़ी रहें पूरा पूरा दिन तो तुम्हारी दुखान पे बैठे रहते हैं अरे जब होगा पैसा दे देंगे तुम्हारा उधार समझे कई भागे थोड़ी जा रहा हैं हैं तो यहीं पर और भाई लोगो वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो लानु जी इतनी उमर हो गई लेकिन इतनी सर्दी पढ़ते मैंने गाउं में कभी नहीं देगी हाथ ठंड के मारे हम नहीं कर पा रहा हूं अपने हाथों से इतनी ठंड है अच्छा लालू जी आप ही बताओ इतनी ठंड पढ़ते आपने कभी देखी और यह कैसी हलकी आग जला रहे हो आग को तेज करो ठंड भागी नहीं रही बिल्कुल अरे क्या बात करते हो मोदी जी आप भी ठंड के क पर योगी इस टेम पे जितनी ठंड इस टेम पे पढ़ लाई है देख रहे हो पूरा हफता होने को जा रहा है मैं मजदूरी करने के लिए नहीं गया हूं आग के पास यूँ ही बैठा रहता हूं अरे अकलेस कहां घुसे जा रहे हो बीच में थोड़ा हटके को ना बैठो अधर को योगी जी की तरब अधर काफी जगा है अरे राहूल पूरे चार आदमियों की जगा घेर के बैटे हो और मुझसे कह रहे हो कि हटके बैठो आग के पास बैठे बैठे भी बक्त नहीं करता है क्योंकि ठंड में कोई काम हो नहीं पा रहा है क्या करा जाए अरे पूछता हूं सब लोगों से जवाब दो पूछो मोधी जी पूछो जल्दी पूछो मैं जवाब दूगा इस बार ऐसी कौम सी चीज है जिसे आदमी खाने के लिए खरीचता है लेकिन उस चीज को वो खुद खा नहीं पाता अरे इस पहली का जवाब तो बहुत ही आसान है ल मैंने तुमसे पूछा उस चीज का नाम बताओ जिसे आदमी खाने के लिए खरीचता है लेकिन खा ही नहीं पाता मेरे बिलकुल दिमाग में नाम है लेकिन जवान पे नहीं आपा रहा है ऐसी कौन सी चीज है अरे योगी जी आप ही बताओ अरे ऐसी कोई चीज मेरे और पिलेट है जिसे आदमी खाने के लिए खरीता है लेकिन उसे खाने ही पाता है और व्यजों को विडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राब करो रोकोरो मोदी जी साइकल रोको अपनी इंतिजार करूँ है अपने पैसों का अरे योगी जी मोधी जी क्या बात है क्या है क्यों बहस कर रहे हो क्या माज रहा है हमें भी तो बताओ कुछ और मोधी जी एक मलाई वाली जरुआ आईस्क्रीम दे दे न अरे अगलेश क्या बताओ छे महीने पहले इन मोधी जी ने सई चलने लगेगा इनों ने आइस क्रीम से कम से कम एक हजार रुपे कमा लिए लेकिन मेरे पैसे देने का नामी नहीं ले रहें अब लोगों ने उदार लिए अम मुझे हलकी हलके पैसे मिलते रहेंगे इनके चुका दूँगा, इन्हें लग रहा है, मैं हजार रुपे कमा के बैट गया, हजार रुपे मेरे बिके जरूर है, लेकिन वो सब उधार पहला हुआ है, वो देखो सोनिया गांदी जी बैटी हुई है, उन पे भी मेरे पचास रुपे उधार है, वो भी देने का नाम न सोल आए थे तुम बहुत कटी थी, बहुती मजेदार, वो ही देदो अगर है, हैं तो कच्छे आम बाली आइसक्रीम, लेकिन परसोई के पैसे नहीं मिले, तुमारी बंबी ने पैसे नहीं दिये, अम मैं तुम्हें और देखे फरस जाओं उधार, समझें मैं उधार नहीं सामने देख नहीं रहा हो, योगी जी मुझसे उधार मांगने को खड़े हुए, खोपले पे, अरे मोधी जी कैसी बात करते हो, तुमारे 50 रुपए उधार है, तुमारे 50 रुपए सोने की है, ये 5 रुपए की और दे दो इसे राहुल को, तुमारे 55 रुपए हो जाएंगे दे दूंगी मैं जल्दी, अरे मोधी जी तुम यहाँ पर खड़े खड़े अपना धंदा कर रहे हो, आइसक्रीम बेच रहे हो, पैसे कमा रहे हो, मैं यहाँ बेबाल तुमें खड़ा हूँ, अरे मेरे पैसे कुना दो, आज मैं बिना पैसे लिए नहीं जाँगा, योगी इतने बेरेहम भी मत बनो, इतनी सक्ती से पैसे मत मांगो, तुम्हें ध्यान है, दो साल पहले तुमने मुझसे पैसे उधार लिये थे, तुमने मुझे बो, देर साल में पैसे लोटाई थे, मैंने कोई सक्ती से मांगे थे तुमसे, अरे उनका पैसा फैला हुआ है, सम्में मोधी जी का तुमने अभी अपने सामड़ी देखा सोनिया गांधी पर 50 रुपए उधार है उनके और आज राहुल गांधी ने जो अभी 5 रुपए किया ऐस्क्रीम लिए 55 रुपए हो गए ऐसे जाने कितने उधार है उनके मिलेंगे वो तुमारी चुका दिंगे और भाई ल